नमस्कार मित्रों, आज मैं आपके सामने एक बेटी के ह्रदय से निकले हुए शब्दों को कविता के माध्यम से ले करके आई हूँ, आप इसे सुनिये, शुरू करते हैं तुम भी अपना ख्याल रखना, मैं भी मुस्कुराऊंगी, इस बार जून के महिने में मा, मैं मायके नहीं आपाऊंगी बच्पन की वो सारी यादें दिल में मेरे समाई हैं, बड़े लाड से पाला कहके की तू पराई है संसकार मुझको दिये मुसारे, हर दर्द सिखाया सहना, जिनके आचल में बड़े हुए, आ गया उनसके बिन रहना इंतजार में बीत जाते हैं, यूँकी महने ग्यारह, जून के महने में जाके देखती हूँ चहरा तुम्हारा कितने भी पकवान बना लू, कुछ भी नहीं अब भाता है, तेरे हाथ का बना खाना, मा बहुत याद आता है शरीर जरूर बुढ़ा होता है, पर मा बाप नहीं होते हैं, जब बिटिया ससुराल से आती है, तो खुशी के आशू रोते हैं तेरे साए में आके मा मुझको मिलती है जन्नत, खुद मशीन सी चलती है, मुझको देती है राहत मा कहती है क्या बनाऊं, बता तुझे क्या है खाना, पापा कहते बाहर से क्या है लाना जो ग्यार महिने भाग दोड़ कर हर फर्ज अपना निभाती हूं, जून का महिना आते ही फिर बच्ची बन जाती है ग्यारह महिने ख्वाइशें मन के गर्भ में रहती है, तेरे पास आते ही मा, जन्म सभी ले लेती है देश पे है विपदा आई, मैं भी फर्ज निभाऊंगी, इस बार जून के महिने में मैं मायके नहीं आपाऊंगी तुम भी अपना ख्याल रखना, मैं भी मुस्कुराऊंगी, इस बार जून के महिने में मा, मायके मैं ना आपाऊंगी तो धन्यवाद मित्रों, आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह का विता अच्छी लगेगी आपको पूले चैनल मों लाइके और सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद मित्रों, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ और एक नए विचार के साथ